Hello and welcome student, class seventh. इसका जो मैथमेटिक्स का हमारा वीडियो लेक्चर चल रहा था उसके हम एक्सरसाइज 2.3 में, इसमें हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स तक कर लिया था। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन को आज करेंगे और इस एक्सरसाइज को और चैप्टर को फिनिश करेंगे। तो सेवन्थ क्वेश्चन ये बोल रहा है, by what number should five five by six be multiply. इस नंबर को हम किससे मल्टीप्लाई करें to get three one by three. तो आंसर क्या आ जाए, थ्री वन बाई थ्री। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि मैं फाइव को आपसे पूछ रहा हूँ, फाइव को मैं किससे मल्टीप्लाई करूँ कि आंसर आ जाए फिफ्टीन। तो आप बोलोगे कि सर थ्री से कर दो ना, फाइव थ्री से फिफ्टीन। तो ये थ्री से किस तरह आपको पता लगा कि थ्री से करना पड़ा? तो आपको क्या करना है, फिफ्टीन को किससे डिवाइड करना है, फाइव से। तो फाइव थ्री ज़ा क्या होता है, फिफ्टीन। फाइव थ्री ज़ा क्या होता है, फिफ्टीन। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस नंबर को यानी थ्री वन बाई थ्री को हमें किससे डिवाइड करना पड़ेगा, फाइव फाइव बाई सिक्स से। तब हमें पता लगेगा कि हम उसको किससे मल्टीप्लाई करें कि ये नंबर थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन और वन टेन, तो आ गया ten by three divide six five ज़ा थर्टी, थर्टी और five thirty five by six. तो टेन बाई थ्री डिवाइड हो जाएगा मल्टीप्लाई, सिक्स ऊपर आ जाएगा, थर्टी फाइव नीचे आ जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, फाइव से कटेंगे फाइव टू ज़ा टेन, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, ऊपर इंटू हो जाएगा टू टू ज़ा तो फोर और नीचे सेवन इंटू वन सेवन। तो आंसर आ जाएगा फोर बाई सेवन। क्या आंसर आएगा, फोर बाई सेवन। ये हमारा आंसर आ गया क्या। अब आप चेक कर सकते हो, फाइव फाइव बाई सिक्स से इसको किससे इंटू करो, फोर बाई सेवन से। तो देखो ये कितना आ गया, thirty five by six into क्या हो गया, फोर बाई सेवन। इसको काटो सेवन से, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फाइव से काटो टू, ये आ गया थ्री, और फाइव टू ज़ा क्या हो गया टेन, टेन बाई थ्री। और टेन बाई थ्री को आप डिवाइड करो, टेन को किससे डिवाइड करो, थ्री से, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, माइनस किया वन, तो आंसर तो आया थ्री, रिमाइंडर है वन और क्वेश्चन है थ्री, तो थ्री वन बाई थ्री आ गया ना। देखो थ्री वन बाई थ्री। तो ये तो मैंने चेक करके बताया आपको। क्वेश्चन में क्या करना था, डिवाइड करना था, और डिवाइड करने से आपका आंसर इजीली आ गया। तो ये सेवन क्वेश्चन है, इसको आप कंप्लीट करना। उसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नंबर एट में। तो क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है, At a charity show, एक चैरिटी शो था, चैरिटी यानी दान देने वाला जो शो होता है, the piece of trouser was rupees ten one by two. एक चैरिटी शो में क्वेश्चन नंबर एट कर रहे हैं, प्राइस, उसमें प्राइस कितना था, प्राइस ऑफ ईच, ईच यानी हर एक ट्राउज़र, ट्राउज़र यानी जो पैंट है उस ट्राउज़र की जो रेट थी वो कितनी थी, ten one by two rupees, यानी उस चैरिटी शो में एक ट्राउज़र की रेट थी ten one by two rupees. The total collected by seller, और जो बेचने वाला है उसने कितना अमाउंट इकट्ठा किया उसको बेच के, तो total amount collected, total amount collected by a seller, seller यानी बेचने वाला, एक आदमी ने बेच बेच के टोटल कितना अमाउंट कलेक्ट कर लिया, five five six one by two rupees, यानी एक ट्राउज़र की रेट इतनी थी, हर ट्राउज़र की रेट, और उसने इतना रुपये इकट्ठा कर लिया। मैंने बोला कि मेरे यहाँ पे ट्राउज़र की रेट थी टेन और मैंने बेच बेच के कितने रुपए इकट्ठे कर लिए, फोर हंड्रेड रुपीज़। अब मेरे से पूछ रहे हैं कि आपने कितने ट्राउज़र बेचे, तो मैं बोलूँगा ना कितने ट्राउज़र बेचे, फोर्टी। तो ये फोर्टी आंसर कैसे आया कि फोर हंड्रेड को किससे डिवाइड कर दो, टेन से, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल, तो कितना आ गया, फोर्टी आंसर आ गया। तो वही बात है, देखो एक ट्राउज़र की रेट इतनी है, उसने टोटल इतना कलेक्ट कर लिया। अब ये पूछ रहे हैं कितने ट्राउज़र सोल्ड हुए, तो लिखना हमें निकालना क्या है, number of trousers, number of trousers sold, यानी कितने ट्राउज़र सोल्ड हुए, सोल्ड यानी बिके हैं। तो टोटल कितने रुपए मिले उसको, five five six one by two, और एक कितने का था उसमें डिवाइड कर दो टेन वन बाई टू से, ये जो आंसर आएगा इतने ट्राउज़र उसके बिके। तो ये आपको अब सॉल्व करना आता है तो मैं करके बता देता हूँ। पहले टू को किससे इंटू करना है, फाइव फाइव सिक्स से, टू को इंटू करेंगे, टू सिक्स ज़े ट्वेल्व, टू फाइव ज़े टेन और वन इलेवन, वन टेन और eleven, one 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 two, लेकिन उसमें वन प्लस करेंगे तो वन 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 थ्री आ जाएगा, divided by two into twenty और वन ट्वेंटी, नहीं सॉरी डिवाइड ही चल रहा है अभी, इंटू नहीं, पहले डिवाइड ही लिखना है, पहले सॉल्व करके फिर रिवर्स करेंगे। टेन टू टेन से ट्वेंटी और one twenty one by two. अब हमको डिवाइड को मल्टीप्लाई करना है तो one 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 three by two into क्या हो जाएगा, ये उल्टा हो जाएगा reverse, reciprocal two by twenty one. तो टू से तो टू क्या हो गया कैंसिल। अब हमें इसको ट्वेंटी वन से क्या करना है, डिवाइड करना है। हमें अगर ट्वेंटी वन की टेबल नहीं आती तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसको बनाना पड़ेगा, है ना, आपको चेक करना पड़ेगा। तो हम करेंगे जैसे देखो वन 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 थ्री, इसको ट्वेंटी वन से हमें क्या करना है, डिवाइड करना है। तो ट्वेंटी वन फोर ज़ा चेक करते हैं, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, ट्वेंटी वन फोर ज़ा तो एट्टी फोर होता है। अब ट्वेंटी वन फाइव ज़ा चेक करते हैं तो फाइव वन ज़ा फाइव, ट्वेंटी वन फाइव ज़ा one zero five, twenty one six ज़ा चेक करते हैं तो six twelve, one twenty six तो बड़ा हो गया, तो फाइव बार में कितना आ गया वन ज़ीरो फाइव, ठीक है। मैं इधर से कैरिंग लेंगे, इलेवन में से फाइव गया सिक्स, यहाँ ज़ीरो रह गया तो ये भी कैंसिल, यहाँ पे भी ज़ीरो कैंसिल, थ्री उतर जाएगा सिक्सटी थ्री। अब ट्वेंटी वन थ्री ज़ा चेक करते हैं तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्सटी थ्री आ गया, तो सिक्सटी थ्री, थ्री बार में, तो इसका मतलब यहाँ पे बच गया था वन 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 थ्री तो ऊपर बच गया था और नीचे बच गया था ट्वेंटी वन, और इनको हमने डिवाइड किया तो कितना आंसर आया फिफ्टी थ्री। तो उसने कितने ट्राउज़र बेचे, फिफ्टी थ्री ट्राउज़र उसने क्या किए उस शो में क्या किए, सेल किए। तो इस एट्थ वाले क्वेश्चन का आंसर कितना हो गया फिफ्टी थ्री। इसके बाद हम आगे आएंगे, आप इस एट्थ वाले क्वेश्चन को कम्प्लीटली क्या करना, लिखना। सिंपल क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन सिंपल है, बस हमें समझने की बात है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है Savita has rupees fifty two, Savita के पास कितने रुपए हैं फिफ्टी टू। तो सविता, मैं साथ में करता हूँ, सविता हैज़ मनी, यानी उसके पास कितना पैसा है, कितना पैसा है फिफ्टी टू रुपीज़, ठीक है, रुपीज़ का साइन है। He want to buy toffee with money, और उसको इससे क्या खरीदना है, टॉफ़ीज़ खरीदनी है। एक टॉफ़ी की रुपए, if the price of one toffee, toffee is five one by five है ना, प्राइस ऑफ वन टॉफ़ी या चॉकलेट आप जो भी बोलो, वन टॉफ़ी इज, एक चॉकलेट की प्राइस कितनी है five one by five rupees. तो ये आप सिंपल भी कर सकते हैं, जैसे मैंने बोला कि आपके पास दस रुपये, आपको टॉफ़ी खरीदनी है और एक टॉफ़ी फाइव रुपये की है, तो आपको कितनी टॉफ़ी मिलेगी, तो आप बोलोगे सर दो टॉफ़ी मिलेगी, इसको फाइव से डिवाइड कर दो, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन। तो ये भी वैसा ही है, सविता के पास इतने रुपये, उसकी एक टॉफ़ी की प्राइस इतनी है, तो अब हमें निकालना है वो कितनी टॉफ़ी खरीदेगी, how many toffee she buy. तो हाउ मेनी का मतलब number of toffee, number of toffees she buy, she buy लिख सकते हो या सविता बाई। तो कितनी टॉफ़ी वो खरीदेगी, तो कितने पैसे उसके पास फिफ्टी टू, इसको हमें डिवाइड करना है किससे, फाइव वन बाई फाइव से, तो फिफ्टी टू तो ऐसे ही रहेगा, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन लगा सकते हैं। डिवाइड फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव और one twenty six by five, fifty two upon one तो ऐसे ही रहेगा, इंटू लग जाएगा, फाइव ऊपर आ जाएगा और ट्वेंटी सिक्स क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। अब हमें चेक करना है, देखो ट्वेंटी सिक्स की टेबल में क्या फिफ्टी टू आता है क्या? तो ट्वेंटी सिक्स टू जा चेक करेंगे, वन टू टू जा फोर, फिफ्टी टू आता है ना टू बार में, तो ट्वेंटी सिक्स वन जा ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स टू जा फिफ्टी टू। अब नीचे तो वन वन ही रह गया, फाइव टू जा ऊपर क्या आ गया टेन, तो कितनी टॉफ़ी वो खरीदेगी इतने पैसे से, कितनी खरीदेगी, टेन टॉफ़ीज़ खरीदेगी। और ये हमारा क्या हो गया आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन का। तो वो फिफ्टी टू रुपीज़ में एक टॉफ़ी कितने रुपए का था, फाइव वन बाई फाइव रुपये का था, और उसके फिफ्टी टू टॉफ़ी खरीदनी थी तो हमने डिवाइड कर दिया, तो ये इसका क्या आ गया आंसर आ गया। अब हम आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन में, इसको आप कंप्लीट करना। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. A cyclist cover twenty one two by three kilometre in two one by three hour. एक साइकिल चलाने वाला है जो twenty one two by three kilometre कितने घंटे में कवर कर रहा है, two one by three hour में। अब ये पूछ रहा है कि what is the distance covered by cyclist in one hour, तो एक घंटे में वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा, यानी twenty one two by three kilometre तो कितने आवर में, two one by three hour में। तो एक घंटे में, जैसे मैंने बोला कि आपने दस किलोमीटर साइकिल दो घंटे में कवर किया टू आवर में, तो एक घंटे में कितना किया, तो आप बोलोगे फाइव आवर, यानी टेन को टू से डिवाइड कर दोगे, तो वैसा ही इसमें है। ए साइक्लिस्ट लिखेंगे हम कवर्स कितना, twenty one two by three kilometre K M है ना, किलोमीटर के एम यानी किलोमीटर है ना, किलोमीटर कितने टाइम में कर रहा है, two one by three hours में। ठीक है, अब हमें क्या निकालना है, total distance, total distance covered by cyclist in one hour, यानी एक आवर में। ठीक है, कितना डिस्टेंस वो साइक्लिस्ट क्या करेगा, कवर करेगा। तो टोटल डिस्टेंस कितना था, twenty one two by three, इसको हमें डिवाइड करना है किससे, टू वन बाई थ्री से। तो ट्वेंटी वन को थ्री से इंटू करेंगे तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री में टू प्लस करेंगे तो सिक्सटी फाइव बाई थ्री आ जाएगा। डिवाइड टू थ्री ज़ा सिक्स और वन सेवन बाई थ्री। ठीक है, अब इसको हम आगे सॉल्व करेंगे। आगे क्या होगा, देखो सिक्सटी फाइव बाई थ्री है, डिवाइड क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई थ्री, रेसिप्रोकल हो जाएगा, थ्री ऊपर सेवन नीचे, तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, तो ये तो कैंसिल। क्या सेवन की टेबल में सिक्सटी फाइव आता है? नहीं आता, आपको पता है। तो आप सिक्सटी फाइव को किससे डिवाइड करोगे, सेवन से, तो सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, माइनस करेंगे तो टू आ जाएगा। तो कितना आ गया आंसर, पहले तो ऊपर तो बच गया सिक्सटी फाइव, नीचे बच गया सेवन, क्योंकि सिक्सटी फाइव वन ज़ा सिक्सटी फाइव, सेवन वन ज़ा सेवन, इनको डिवाइड करेंगे तो क्या आया क्वेश्चन नाइन, रिमाइंडर कितना है टू, और डिवाइड किससे किया सेवन से, तो nine two by seven kilometre, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। Nine two by seven kilometre वो एक घंटे में कवर करेगा, तब जाके इतने घंटे में वो two one by three hour kilometre cover करेगा। तो ये हमारा कौन सा क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन नंबर टेन, इसको भी आप कंप्लीट करना। अब हम आ गए लास्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर इलेवन। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या बोल रहा है, if twenty eight shirt of equal size, यानी ट्वेंटी एट शर्ट है जिनकी बराबर साइज है, उनको बनाना है हमें कितने मीटर कपड़े से, सिक्सटी थ्री मीटर क्लोथ से। तो हमें हमारे पास टोटल क्लोथ यानी टोटल आपके पास कितना कपड़ा है सिक्सटी थ्री मीटर, फिर कितने शर्ट बनाने, number of shirts, number of shirts of equal size यानी बराबर बराबर साइज के, इक्वल साइज के हमें कितने शर्ट बनाने, ट्वेंटी एट बनाने। तो फिर हमें बताना पड़ेगा कितना कपड़ा चाहिए एक शर्ट बनाने के लिए। Length of cloth is required for one shirt, यानी एक शर्ट के लिए कितना कपड़ा चाहिए। अब जैसे इसका भी एग्जांपल लो, मैंने बोला मेरे पास दस मीटर कपड़ा है और मुझे कितने चार शर्ट बनाने हैं, चार नहीं तो मुझे क्या बनाने, पांच शर्ट बनाने हैं। तो मेरे को कितना कपड़ा एक शर्ट के लिए चाहिए अगर इक्वल इक्वल है तो दो मीटर चाहिए एक के लिए, क्योंकि दो मीटर फिर दो मीटर फिर दो मीटर फिर दो मीटर, देखो पांच शर्ट बन गए ना, टोटल कितना हो गया टेन मीटर। तो वैसे ही इसमें टोटल तो इतने मीटर कपड़ा है और हमें एक कितने शर्ट बनाने ट्वेंटी एट, तो सिक्सटी थ्री मीटर कपड़ा है, ट्वेंटी एट शर्ट बनाने, तो सिक्सटी थ्री को किससे डिवाइड करना पड़ेगा, ट्वेंटी एट से डिवाइड करना पड़ेगा। तो आपको पता ही है, तो सिंपल है, सिक्सटी थ्री तो ऐसे ही रह जाएगा, इंटू करेंगे तो ये ट्वेंटी एट के नीचे कुछ नहीं है तो वन है, तो वन ऊपर आ जाएगा, ट्वेंटी एट क्या आ जाएगा नीचे आ जाएगा। अब ये सेवन की टेबल से कटेगा, देखो सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, तो ऊपर तो नाइन आ गया और नीचे फोर आ गया। तो अब नाइन को किससे डिवाइड कर दो, फोर से, तो फोर टू ज़ा एट, तो वन आ जाएगा। तो इधर आंसर तो क्या आया टू, रिमाइंडर आया वन और डिवाइजर क्या था फोर, तो two one by four metre कपड़ा एक शर्ट को बनाने के लिए चाहिए। तो एक शर्ट को बनाने के लिए कितना कपड़ा चाहिए, two one by four metre कपड़ा चाहिए। और इसी के साथ हमारी एक्सरसाइज कौन सी टू पॉइंट थ्री पूरा क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। तो अब आप इसको कंप्लीट कर सकते हो और सॉल्व कर सकते हो। अगले वीडियो से हम नए चैप्टर को शुरू करेंगे। आशा करता हूँ यहाँ तक समझ में आया होगा। Thank you for watching.